आज हम सीखेंगे हम दो नंबर्स को सेट करके उसका सम कैसे फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था, हमें बेसिक फॉर्मेट फॉलो करना है, क्लास ए बी सी। आप इसका कोई भी नाम रख सकते हैं अपनी मर्ज़ी का। फिर वॉइड कैलकुलेट, कैलकुलेट की जगह भी आप कुछ भी लिख सकते हैं, कुछ लोग मेन मेथड भी बनाते हैं, बट अभी आपको उसकी ज़रूरत नहीं है, तो जब होगी मैं आपको बता दूँगी। तो अब हमने इसमें फिर से दो नंबर्स का सम फाइंड करना है। Let it be int a comma int b. देखो कभी भी ऐसे मत करना इंट ए कॉमा बी, ऐसे नहीं, आपको दोनों बारी इंट को साथ में लिखना पड़ेगा, int a comma int b. Okay, इसके बाद अब हम एक ले लेंगे इंट सम, ठीक है। अब सम के अंदर क्या वैल्यू आएगी, ए प्लस बी। हर एक लाइन के बाद सेमी कोलन डालना मत भूलें, सेमी कोलन का हर एक जितनी बार भी आप मिस करोगे उतनी बारी मार्क्स काटे जाएंगे। तो इसके बाद हमने अब सम जब फाइंड कर लिया तो हम हमें अब वो system dot out dot println वाली स्टेटमेंट लिखनी है। सिस्टम का एस कैपिटल, इसको लिखने के बाद अगर हम यहाँ पे डबल कोट्स डालते हैं, डबल कोट्स के अंदर जो भी होगा ना वो वैसे का वैसे ही हमारी प्रिंट स्क्रीन में आएगा। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे लिख रहे हैं सम इज़, फिर ये डबल कोट्स बंद करेंगे, यहाँ पे एक प्लस का साइन डालेंगे, आगे लिखेंगे सम, ठीक है। ऐसे भी इससे हमारी आउटपुट क्या आएगी मैं आपको करके बताती हूँ। देखो जब प्रोग्राम स्टार्ट होगा यूज़र मांगेगा ए क्या है, लेटेड से ये सिक्स है, बी क्या है, लेटेड से हमारा फोर है। हम्म, सम आया, कैलकुलेट होगा सिक्स प्लस फोर, सम है क्या आ गया हमारा टेन। अब हमारी जो आउटपुट विंडो है, ठीक है, हर एक प्रोग्राम प्रोग्राम का हम आगे से साथ में आउटपुट विंडो भी बनाएंगे ताकि आपको क्लैरिटी होती रहे। आप चाहें तो आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप जो भी है आपके पास उसमें आप ब्लू जे डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपको सीखना होगा उसे कैसे चलाना है तो मेरे को एक बारी कमेंट सेक्शन में बोल देना, मैं आपको उसकी भी वीडियो बना के बता दूंगी। तो देखो आउटपुट में जो जो हमने ये डबल कोट्स में लिखा है वो वैसे का वैसे ही आएगा। सम इज़, अब ये प्लस का मतलब है ये दोनों को ज्वाइन कर रहा है, मतलब इनके बीच में इकट्ठा है, ये नहीं कि हमें इसको अलग अलग करना है, ये एक ही लाइन में आएगा, इकट्ठा आएगा। तो हमारी ये सम की वैल्यू क्या है टेन, तो ये आ जाएगा हमारा आउटपुट सम इज़ टेन।